sebi के आए हैं नए MARGIN रूल्स और अभी भी बहुत सारे ट्रेडर्स को और इन्वेस्टर्स को कंफ्यूजन है कि रूल्स कहना क्या चाहते हैं। आज के इस वीडियो के बाद आपको ये कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा। एक एक पॉइंट को विद केस स्टडी विद बहुत सारे एग्जांपल्स हम कवर करेंगे आज के इस वीडियो में। इससे पहले कि हम वीडियो पे जाएं, देखिए इस वीडियो में ना मैं आपको स्क्रीन के ऊपर ले जाने वाला हूं और एक एक चीज समझाने वाला हूं। एक चीज आप ध्यान रखिएगा, हो सकता है आप में से कुछ लोग कमेंट करें इस वीडियो के कमेंट में जाके कि अनंत एक्स वाई जी ने तो ये बोला था, आपने ऐसा बोल दिया, एबीसी ने ये बोला था, आपने ऐसा बोल दिया। देखिए किसी ने क्या बोला था मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैं जो यहाँ पे बात कर रहा हूं सीधा जो सर्कुलर में लिखा है वो बात करने की कोशिश कर रहा हूं। अगर आप कुछ भी वेरीफाई करना चाहते तो सीधा सर्कुलर पढ़िएगा, एक्स वाई जी ने या एबीसी ने क्या बोला है उस पर ज्यादा ध्यान मत दीजिएगा। मेरा नाम है Anant Ladha, C F A, C A, C F P, L L B. चलिए सीधे चलते हैं स्क्रीन के ऊपर और एक एक चीजें डिस्कस करना शुरू करते हैं। देखिए न्यू MARGIN रूल से रिलेटेड जितने भी आपके क्वेश्चंस होंगे वो कवर हो जाएंगे। धीरे से शांति से इस वीडियो को देखिएगा, सारे के सारे पॉइंट्स को हम कवर करने वाले हैं। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि सर्कुलर कहना क्या चाहता है। सर्कुलर ये कहना चाहता है कि जो भी पीक MARGIN होता है उसका अब से MARGIN 100% रिक्वायर्ड होगा। क्या इसका ये मतलब होता है कि सपोज करते मैं 1 लाख रुपए के शेयर्स बाय करना चाहता हूं तो मेरे बैंक अकाउंट में 1 लाख रुपए होने चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। देखिए हर एक शेयर का पीक MARGIN डिसाइड होता है। सपोज करते हैं कोई शेयर है जिसकी वैल्यू है जस्ट फॉर एग्जाम्पल 100 रुपए की वैल्यू है आज के दिन, इसका पीक MARGIN रेंज करेगा। हर एक शेयर का अलग-अलग पीक MARGIN होता है जो आपको एनएसई और बीएसई की वेबसाइट पे मिल जाएगा। सपोज करते हैं इस पर्टिकुलर शेयर का पीक MARGIN है समवेयर बिटवीन 20% से लेके 30% के बीच में। यही एक्चुअल मार्केट में रेंज भी होती है। मतलब ये हुआ कि आपको अब से जो 100 रुपए है उसका मल्टीप्लाई करोगे आप, जो भी पीक MARGIN है सपोज करते हैं 20% है तो 20 रुपीज आपके पास बैंक अकाउंट में होने चाहिए, तभी आप उस शेयर को बाय कर सकोगे। यहां पे सर्कुलर कहीं पे भी ये कहने की कोशिश नहीं कर रहा कि जो शेयर की वैल्यू है वो पूरा का पूरा पैसा आपके पास होना चाहिए। जी नहीं, जितना MARGIN रिक्वायर्ड है वो पूरा का पूरा आपके पास अब आज से होना जरूरी हो जाता है। इससे पहले क्या होता था उसको भी हम छोटा सा समझ लेते हैं, वैसे अब इसकी बहुत ज्यादा रेलेवेंस नहीं है पर थोड़ा बहुत समझ लेते हैं। सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि काफी सारे अच्छे ब्रोकर्स जैसे कि जीरोधा हो गया या एंजल हो गया, यहाँ पे क्या होता था वो समझते हैं। देखिए एंजल और जीरोधा हमेशा से ये चाहते थे जो भी आपका पीक MARGIN है उसका 25% तो मिनिमम मिनिमम आपके पास होना ही चाहिए। ये इस रूल आने से पहले भी ये तो रूल हमेशा ही पिछले 1 साल, 2 साल, 3 साल से जीरोधा में, एंजल में अच्छे ब्रोकर्स हमेशा फॉलो कर रहे थे। मतलब ये हुआ, सपोज करते 20 रुपए का MARGIN है तो आपके पास हमेशा 5 रुपए तो होने ही चाहिए थे जीरोधा में, वरना आप ट्रेडिंग कर ही नहीं सकते थे।
मतलब फिर भी देखा जाए तो ऑलमोस्ट आपको 20x का MARGIN मिल रहा था। इसी के अगेंस्ट में कुछ अगर हम लोकल ब्रोकर्स की बात करें तो लोकल ब्रोकर्स क्या करते थे कि वो बोलते थे 25% छोड़ो सर, हमें 25% का क्या है, आप तो सिर्फ 10%, मतलब एक्चुअली MARGIN रिक्वायरमेंट है 100 रुपए पे 20 रुपए रिक्वायर्ड है, 20 रुपए का आप 10% मतलब सिर्फ हमें 2 रुपए दे दो और एंड will be done, मतलब आपको ऑलमोस्ट 50 टाइम्स तक का MARGIN मिल जाता था। अब sebi ने कहा कि ये अब नहीं चलेगा, अब आपके लिए MARGIN पहले 3 महीने में बोले थे कि हमारे पास रहेंगे मिनिमम 25%, फिर 50% पे शिफ्ट कर दिया और अब फिर 75% करते करते अब फाइनली 100% MARGIN पे जा चुके। ये हुआ है सबसे पहला मतलब sebi के नए MARGIN रूल्स का। जो भी पीक MARGIN होता है उसका आपके पास 100% MARGIN होना रिक्वायरमेंट होने वाली है। देखिए, अगर आप शेयर्स ट्रेडिंग करते हैं आप पे इंपैक्ट क्या पड़ेगा इंट्राडे पे? बिल्कुल पड़ेगा। जो आपको यहाँ पे ऑलमोस्ट 20x, 20x तक भी मिल रहा था पहले के समय में, अब वो किसी भी हालत में 5x से ज्यादा नहीं होने वाला, ये आप पे इंपैक्ट पड़ चुका है। सेकंड बात करते हैं फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस की। सबसे पहले फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में फ्यूचर्स को कवर कर लेते हैं। सपोज करते हैं एक फ्यूचर के लॉट में डील करने के लिए, सपोज करते हैं निफ्टी का लॉट है, मुझे 1.5 लाख रुपए के MARGIN की रिक्वायरमेंट है। यहाँ पे भी सेम फेज मैनर में पहले sebi ने कहा कि 1.5 लाख का 25% कंपलसरी होगा, फिर कहा 25 नहीं 50 कंपलसरी होगा, फिर कहा अब 3 महीने और हो गया 50 नहीं 75%, 75% कंपलसरी होगा और अब 100% आपके पास होने वाला है। मतलब अगर आप एक लॉट में काम करना चाहते हैं तो आपके पास 1.5 लाख का पूरा का पूरा अमाउंट होना चाहिए। ये मैं अज्यूम कर रहा हूं, इसी के आसपास के अमाउंट आपको मिलेंगे। इसी तरीके से अगर सपोज करते हैं बैंक निफ्टी में काम करना है तो जो पूरा का पूरा MARGIN रिक्वायरमेंट होता है अराउंड 1.6 लाख का, वो पूरा का पूरा आपके पास होना चाहिए। इसीलिए अगर आप फ्यूचर्स में काम करते हैं या फिर आप ऑप्शंस को सेल करते हैं, राइट करते हैं, तो आपके लिए इंपैक्ट बढ़ेगा। आपके MARGINS की रिक्वायरमेंट काफी ज्यादा बढ़ चुकी है, ये सेकंड इंपैक्ट आ गया। थर्ड, अगर आप ऑप्शंस बाय करते हैं तब आपके पास ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। उस समय तो हम मान सकते हैं कि वैसे भी आपको बहुत कम कैपिटल रिक्वायर्ड थी, यहाँ पे आपको ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला। फोर्थ बात करते हैं, सपोज करते हैं मैंने कोई शेयर इन्वेस्टमेंट के लिए बाय किया है, मतलब मैंने ले लिया और छोड़ दिया 1 महीने, 2 महीने, 4 महीने, 5 महीने के लिए, तो आपको कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। डिलीवरी में काम जैसे आप करते थे वैसे करते रहेंगे। फिफ्थ क्वेश्चंस, और बहुत ज्यादा कंफ्यूजन आ रहा है BTST के रिलेटेड। अनंत क्या BTST बंद हो गया? अनंत कुछ लोगों ने ऐसा कमेंट करके बोल दिया कि BTST बंद हो गया है, कुछ ने ट्वीट पे डाल दिया कि BTST बंद हो गया है। समझने की कोशिश करते हैं। अब नए रूल्स क्या कहते हैं, सपोज करते हैं आपने 100 रुपए का शेयर बाय किया था आज के दिन, आज आपने बाय किया है, कल आप सेल करना चाहते हो, ठीक है, आज बाय किया है कल सेल करना चाहते हो, 100 रुपए का सपोज करते हैं आपने कल सुबह बेच भी दिया 100 रुपए का, फिर भी अगले दिन आप यूज कर सकते हो सिर्फ 80%, मतलब कि 80 रुपीज यूज कर सकते हो, बाकी पैसा आपके लिए अवेलेबल नहीं होगा, ये चीज ध्यान रखिएगा। सिर्फ इतना सा इंपैक्ट आया है, जो बाकी 20% है वो मोस्टली आपको टी प्लस वन पे बैलेंस 20% मिलेगा।
इमीडिएटली अगर आप BTST करते हो तो आराम से आपका 80% पैसा फ्री हो जाएगा और 80% पैसे को आप यूज कर सकते हो। अब इसकी कुछ सिचुएशंस को डिस्कस करते हैं जो आपके लिए कंफ्यूजन क्रिएट कर सकती है। सपोज करते हैं रिलायंस का शेयर था, ठीक है, रिलायंस का मेरे पास दो लाख रुपए के शेयर्स थे, हम मान लेते हैं। मैंने दो लाख रुपए के आज शेयर बाय किए, अगले दिन मुझे इसको सपोज करते हैं प्राइस भी एक ही रहा, दो लाख के दो लाख शेयर्स मैंने सेल भी कर दिए, आज बाय करे कल सेल भी कर दिए। फिर मार्केट में किसी कारण से रिलायंस का प्राइस टूट जाता है, मुझे लगता है कि अरे यार रिलायंस का प्राइस अब पांच परसेंट टूट गया, अब तो मुझे वापस से बाय करना है। जब मैं वापस से बाय करता हूं मैं सिर्फ अस्सी परसेंट पैसे को यूज कर सकता हूं। सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात, इस चीज को ध्यान रखिएगा, क्या मेरे पास एडिशनल पैसा बचा है तो जितना मैंने पहले रिलायंस के शेयर्स बाय करे थे क्या मैं उतने ही बाय कर सकता हूं? आपकी मर्जी है। अगर आपके पास पैसा है सफिशिएंट अकाउंट में, अगर आपके पास सफिशिएंट एडिशनल MARGIN अवेलेबल है तो कोई टेंशन की बात नहीं है। पर फिर भी सपोज करते हैं मैंने आज बाय किया था, टी वन पे मैंने बाय किया है, टी टू पे मैंने सेल किया है, टी टू पे ही मुझे वापस से बाय करना है तो मैं सिर्फ जितना सेल किया था उसका अस्सी परसेंट ही बाय कर सकता हूं, क्योंकि अस्सी परसेंट का ही MARGIN मेरे पास फ्री होगा। इसमें मैंने अज्यूम किया है कि मेरे पास और कोई भी कैश या और कोई भी MARGIN अवेलेबल नहीं है। तो ये हो गई सबसे मेन कंफ्यूजन वाली बात जो आपके लिए क्लियर हो गई है। इसमें एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है, सपोज करते हैं टी वन मतलब फर्स्ट डे पे मैंने दो लाख रुपए के रिलायंस बाय करे थे, टी टू पे मैंने सेल कर दिए दो लाख रुपए के और मेरे पास दो लाख सेल करने के बाद ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट मतलब one lakh sixty thousand rupees free हो गए। अब one lakh sixty thousand rupees जो मेरे पास फ्री हुए उसमें ही मैंने टी टू में इंट्राडे ट्रेडिंग कर ली, मतलब इंट्राडे पे मैंने निफ्टी बाय किया और उसके बाद सेल भी कर दिया, ठीक है। इंट्राडे में मैंने ये किया, पर क्लोजिंग में मैंने देखा कि अरे यार रिलायंस के शेयर्स तो काफी ज्यादा टूट चुके हैं, अब मुझे वापस से रिलायंस के एक लाख के शेयर बाय करने हैं, ठीक है। फिर मैंने टी टू के एंड में एक लाख के शेयर वापस से बाय करे। अब इसमें किस तरीके से ब्रोकर आपका डील करेगा वो समझिएगा, थोड़ा सा डिफिकल्ट एग्जाम्पल है। ब्रोकर तो बोलेगा कि आपका रफली एक लाख रुपए का ही सेल हुआ है, नेट में एक लाख का ही सेल हुआ है, तो उसको एक लाख का ही मानेगा, उसका अस्सी परसेंट मतलब एट्टी थाउजेंड रुपीज ही आपका फ्री होगा। पर बीच में आपने वन लाख सिक्सटी थाउजेंड की ट्रेड कर ली तो फिर आपके ऊपर पेनल्टी लग सकती है। समझा समझा समझा? मतलब सपोज करते कोई पर्टिकुलर शेयर था जिसमें आपने कल बाय किया था, आज सेल कर दिया और आज क्लोजिंग होते होते वापस से बाय कर दिया, तो जो आपने पहले आपको इंट्राडे में MARGIN फ्री मिल जाता था अब उसको कंसिडर मत कीजिएगा। अगर आपने किया तो आपके लिए कई बार पेनल्टी आ सकती है और ये केस टू केस बेसिस पे ब्रोकर टू ब्रोकर डिपेंड करेगा कि कौन कैसे डील कर रहा है। इसीलिए मेरा पर्सनली आप सभी के लिए एक स्ट्रॉन्ग ओपिनियन होगा, अगर आप इंट्राडे में ही वापस से उस शेयर को कवर कर रहे हैं जो आपने कल के लिए बाय किया था, आज सेल किया था, BTST कर रहे हो, एक चीज ध्यान रखिएगा, एडिशनल MARGIN नहीं, नहीं हो तो अननेसेसरी ये मत समझिएगा कि बीच में मेरे पास MARGIN फ्री हो गया था मैं उसे यूज कर लेता हूं, कई बार आपके लिए दिक्कत हो सकती है।
अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। नेक्स्ट पॉइंट क्या आता है, सपोज करते हैं निफ्टी को ट्रेड करने के लिए मुझे रिक्वायरमेंट है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज के MARGIN की, ठीक है, ये मुझे यूजुअली MARGIN रिक्वायरमेंट है। पर ब्रोकर्स क्या कहते हैं, सपोज करते हैं आपने निफ्टी को बाय किया है, उसी के साथ साथ आप पुट भी बाय कर लेते हो और आप अपनी पोजीशंस को हेज कर लेते हो, ठीक है। जितने मेरे पास निफ्टी है उतने मैंने पुट बाय कर लिए, तो ब्रोकर कहता है कि आपको डेढ़ लाख नहीं, आपको तीस हजार में ही हम काम कर देंगे, क्योंकि आपकी पोजीशन काफी सेफ है। अब आपको towards the end of the day या फिर, फिर towards the end of the week जब भी आप प्रॉफिट बुक करना चाहते हो, आपको लगता है कि चलो प्रॉफिट हो गया, मैं दोनों ही पोजीशंस को क्लोज करना चाहता हूं, हमेशा सबसे पहले क्लोज करिएगा रिस्की पोजीशन को। मतलब सपोज करते हैं आपने पहले क्लोज कर दिया पुट को, जैसे ही आप पुट को क्लोज करते हो आपकी MARGIN की रिक्वायरमेंट पूरी की पूरी डेढ़ लाख की होने वाली है। अगर आपके पास डेढ़ लाख का MARGIN अवेलेबल नहीं है, इमीडिएटली आपको पेनल्टी लग जाएगी। इसीलिए हमेशा रिस्की पोजीशन को क्लोज करना है हमें फर्स्ट आज से आने वाले समय में। अगर हम पहले क्लोज कर देते हैं, अ, बैंक निफ्टी को या फिर निफ्टी के लॉट को, जो भी हमने बाय किया है उसको क्लोज कर देते हैं, उसके बाद हम क्लोज करते हैं निफ्टी के पुट को, तो हम कंपैरेटिवली सेफ यहाँ पे हो चुके हैं। ये सारे थे पॉइंट्स जो आप सभी के डाउट्स को क्लियर कर देगा।
I think जितना हमने यहाँ पे डिस्कशन किया है वो सफिशिएंट होने वाला है आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग को क्लियर करने के लिए। अगर अभी तक आपके पास डीमैट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में सारे के सारे डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स और प्राइवेट चैनल पर जुड़ने का प्रोसेस मिल जाएगा, वरना लगे यूजफुल तो आप ज्वाइन बटन मेंबरशिप भी कंसिडर कर सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगे ना, दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। बिल्कुल simple, clear and easy language में आपको एक एक पॉइंट समझाने की कोशिश करिए। Happy investing and I will see you very soon.